हेलो एवरीवन, आइए आज स्टार्ट करते हैं बहुत ही important topic and till now जो भी हमने डिस्कस किया है उससे थोड़ा हटकर ये हमारा टॉपिक होगा ऑफ Indian Contract Act. आज स्टूडेंट्स हम डिस्कस करेंगे अबाउट सेक्शन 172 और सेक्शन 172 बात करेगा concept of pledge. Till now हमने Bailment से related each and every concept को बहुत अच्छे से डिस्कस किया है and right now we will see कि एक कंसेप्ट PLEDGE का भी होता है, सेम इन Bailment. जब हम Bailment का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ऑल्दो वो होती Bailment है, बट कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स या कुछ फीचर्स उसको Bailment से या बेलर बेली के कॉन्सेप्ट से अलग हटाकर क्या बना देते हैं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ PLEDGE या Bailment of PLEDGE. सो इस टर्म को बहुत अच्छे से समझेंगे and we will see where this term is used, particularly कैसे टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में हम PLEDGE का उसको कॉन्ट्रैक्ट नेम देते हैं। तो बहुत ध्यान से सुनना है। सेक्शन 172, व्हाट इज PLEDGE? क्या होता है PLEDGE? देखिए सेम जैसे मैंने Bailment में आपको बताया था कि वन पार्टी जब उसको किसी भी, उसके पास दूसरा पर्सन कोई आता है, लाइक ए बी आता है किसी भी पर्पज़ के लिए that I need your car for a week या फिर किसी टाइम पीरियड के लिए, इधर फॉर पर्पज़ और फॉर सर्टेन टाइम पीरियड के लिए जब कोई किसी की चीज़ ले जाता है या एक पर्सन दूसरे को अपनी कोई चीज़ देता है, इसको हम बोलते हैं Bailment। And after attaining that purpose या अचीविंग दैट पर्पस या completion of time period, second person की ड्यूटी बनती है कि वो उस सामान को रिटर्न करे जो एक्चुअल में उसका ओनर था। This is pledge, uh, sorry bailment. And the students जिसको Bailment को और डीपली डिस्कस करना है, समझना है Bailment क्या होता है, पार्टीज कौन होती हैं, कैसे होता है, on the top you can see the exact video of this topic and you will get complete knowledge about it. Okay, go and watch out this session. Now PLEDGE में क्या है, it is a kind of Bailment. ऐसी Bailment मतलब इसको हम Bailment की कैटेगरी में तो रखेंगे ही। क्यों Bailment की कैटेगरी में रखेंगे? क्योंकि यहाँ पर भी एक पार्टी द्वारा अपना कोई सामान दूसरी पार्टी को दे दिया जाता है। ठीक है, एक पार्टी अपना सामान दूसरी को देती है, इसलिए हम इसको Bailment की कैटेगरी में रख रहे हैं। बट सेक्शन 172 में क्या डिफाइंड है, that it implies bailment of the goods as security for the payment. ठीक है, आपका यहाँ पर पर्पस ऑलरेडी डिफाइंड है। Bailment में क्या होता है, there is no such purpose defined. हर कॉन्ट्रैक्ट, हर पार्टी की नीड्स अलग हो सकती है। एक पार्टी को दूसरे से बुक चाहिए रीड करने के लिए, एक पार्टी को दूसरे से कार चाहिए चलाने के लिए, एक पार्टी कहीं जा रही है उसको अपना पेट डॉग किसी को देखना है ताकि उसको सेफ कस्टडी हो सके, एक पार्टी इतने अपना कोई मकान देख रही है तो वो अपना फर्नीचर किसी के घर रख रहे हैं for safe custody. So there can be any reason in a particular contract of bailment, कोई भी रीज़न हो सकता है और हमें नहीं पता।
बट PLEDGE का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है या जो PLEDGE की कंडीशन है वो वेरी नेसेसरी है और वो हर कॉन्ट्रैक्ट में हमें पता होगी कि यहाँ पर एक पार्टी द्वारा दूसरे को सामान इसलिए दिया जाता है क्योंकि उसने उससे पहली पार्टी से डेट या कर्जा उठाया है, पैसा उठाया हुआ है। आपने बहुत डेली लाइफ में ऐसी सिचुएशंस देखी हैं, आसपास आप देखते हो कि अगर कोई पर्सन, एक person either from that is bank या किसी प्राइवेट पर्सन से, इंडिविजुअल से दूसरी पार्टी पैसा मांगने आई है। सपोज ए से बी पैसा मांगने आया, बी को चाहिए 5 लाख। अब भैया ए जो है वो फ्रीली थोड़ा 5 लाख दे देगा, इन रिटर्न कोई सिक्योरिटी तो वो रखवाएगा, कुछ सिक्योरिटी अमाउंट तो चाहिए उसे। अब जैसे हमने गारंटर पढ़ा था, गारंटी में क्या था, वो दूसरा पर्सन अपने लिए एक श्योरिटी ढूंढ के लाता है कि तुम मेरी श्योरिटी दे देना वहाँ। बट अगर ये नहीं है और ए चाहता है कि मेरे पास तुम अपना कोई भी सामान PLEDGE में रखो, दैट इज़ गिरवी रखो, कि जब तुम मुझे वो पैसा देने आओगे मैं तुम्हारा सामान तुम्हें वापस दे दूंगा, but at least for that time period मुझे एक श्योरिटी तो चाहिए, है ना। तो श्योरिटी के लिए क्या है, बी अपना कोई भी ऐसी particular thing, either his car, document of his house, या फिर अपनी प्रॉपर्टी के कागज, ज्वेलरी, कोई भी ऐसी चीज़ गिरवी रख सकता है फर्स्ट पर्सन के, अ, पास, जस्ट इन रिटर्न कि उसको उससे डेट लिया है, उसने उससे पे, अ, पेमेंट ली है। तो सिक्योरिटी के रूप में, या सिक्योरिटी जब किसी पर्सन ने दूसरी पार्टी से पैसा उठाया हो, सिक्योरिटी के रूप में जब आप अपनी कोई भी पर्सनल थिंग दूसरे को देते हो for that time period as a गिरवी रखना, that is known as PLEDGE। तो Bailment और PLEDGE तो बहुत डिफरेंट हुई। आई होप आपको समझ में आई हो। PLEDGE में सिर्फ एक सिंगल काइंड ऑफ चीज़ हमें पता है कि एक पार्टी पैसा उठाएगी और दूसरी पार्टी, अ, को वो अपना सामान देगी गिरवी में। बट Bailment में there can be many type of contracts, many type of agreements you can see. Let's understand through this through, uh, illustration. Y जो है, दिस वाई पर्सन, ये took a loan from the bank, bank से लोन लेता है against the security of his house property papers. ठीक है, बैंक ने उससे सिक्योरिटी के रूप में क्या मांगे हैं, उसकी प्रॉपर्टी के पेपर्स। तो सपोज करो वाई एक हाथ से पैसा ले रहा है और एक हाथ से अपनी डॉक्यूमेंट्स सबमिट करवा रहा है, प्रॉपर्टी, हाउस प्रॉपर्टी के पेपर्स दे रहा है बैंक मैनेजर को। तो यहाँ पर जो वाई है, the person who is taking money, he is known as pawnor, and bank जिसको, जिससे पैसा लिया जा रहा है और जिसको इन रिटर्न कुछ दिया गया है, that bank is pawnee. Okay, और डॉक्यूमेंट जो रहेगा, जो कि एक्चुअली में जिस पर बेस्ड है PLEDGE थिंग, जो कि, अ, आफ्टर रिपेमेंट ऑफ लोन वो वापस मांगेगा, वो होता है pledged goods. Right students, I hope आपको ये तीनों चीज़ें समझ में आई, pledged goods, pawnor, pawnee, name of these parties. Okay, this is P A W N Y N N W.
Next we have is parties to the contract. अब पार्टीज टू द कॉन्ट्रैक्ट कौन होंगी? हमने parties to the contract bailment में कौन देखा है? Bailor, bailee. Same way parties to the contract in a contract of pledge में कौन होता है? वन इज पोनर। अब बेलर कौन होता था? जो एक्चुअली में सामान का ओनर है। और पोनर वाले केस में भी पोनर पर्सन कौन होगा? जो एक्चुअल में सामान का ओनर है और जो अपना सामान दूसरे पर्सन को दे रहा है गिरवी के फॉर्म में, तो पोनर। अगर हम अबव एग्जाम्पल में देखें तो वाई ने लोन लिया है और वाई अपने हाउस प्रॉपर्टी के कागज सबमिट करवा रहे हैं तो उनका वो ओनर हुआ। So Y is here pawnor, right? And other is parties pawnee. Pawnee मतलब जिसके पास सामान दिया गया है, जिसको सामान जिसके पास रखा जा रहा है। तो यहाँ अबव एग्जाम्पल में कौन हुआ? बैंक। एंड इसको हम इन अगर कॉन्टेक्स्ट Bailment के देखें तो बेली बोला जाता है, right students? Then next thing very important to discuss, essential elements of pledge. Pledge के अब कुछ असेंशियल एलिमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। क्या-क्या है? ऑल्दो आप ये सब खुद भी बता सकते हैं। देखिए, one is there is delivery of goods. Yes everybody know कि यहाँ पर डिलीवरी होनी चाहिए। एक हाथ से पैसा लिया है आपने एंड साइड बाय साइड आप साथ में कोई सामान PLEDGE में रख रहे हो, either it could be your house property, land property, jewellery box, anything. Next, purpose of delivery, क्या मेन पर्पस है यहाँ पर वो भी हमें वेल डिफाइंड पता है, security for the payment of debt. आपने कोई डेट लोन अमाउंट ली है दूसरे पार्टी से और उसको आप सिक्योरिटी के रूप में कुछ दे रहे हो। Then property pledged should be movable. जो आप प्रॉपर्टी PLEDGE करवा रहे हो, दे रहे हो, वो एक्चुअली मूवेबल होनी चाहिए। मूवेबल इन द सेंस कि वो एक पार्टी से दूसरी पार्टी के हैंड्स में जानी चाहिए, दिखनी चाहिए। अब जैसे वो अपना घर तो नहीं उठा के लेके आ रहा है, घर के कागज लेकर आ रहा है, दैट डॉक्यूमेंट्स, और डॉक्यूमेंट्स मूवेबल हैं, वो ट्रांसफर हो सकते हैं one person to other. Same way jewellery है, jewellery is transferable. Anything which is not transferable आप उसके डॉक्यूमेंट्स दीजिए, तो मूवेबल ज़रूर होना चाहिए। ओके, सो फीचर्स अगर हम देखें कॉन्ट्रैक्ट ऑफ PLEDGE के फीचर्स क्या रहेंगे? फर्स्ट, अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। जैसे अभी तक हमने कॉन्ट्रैक्ट की जितनी भी, अ, एसेंशियल एलिमेंट्स देखे, सेम वे वो कॉन्ट्रैक्ट में भी होने चाहिए। पार्टीज मेजर होनी चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट का पर्पस लॉफुल होना चाहिए, कंसिडरेशन वैलिड होनी चाहिए, both the parties should have consensus of mind. Then delivery of possession, एक पार्टी से दूसरी पार्टी के पास डिलीवरी जानी चाहिए और वो दिखनी चाहिए। अगर आज आपके घर पे पेपर रखे थे तो कल अगर आप लोन लेने गए हो तो वो पेपर अब दूसरी पार्टी के पास है, एक्चुअली में वो डिलीवरी दी गई है। Alright, then ownership can not be transferred. यहाँ पर आप दूसरी पार्टी को ऑनर नहीं बना रहे हो, ऐसा नहीं है कि आपने घर ही नाम करवा दिया, बैंक वालों को बेच दिया। No, there is no ownership transferred, only possession is transferred.
For the certain being of time period आप सिर्फ पोजेशन दे रहे हो, आप उसको अपने घर का या अपने किसी भी चीज़ का मालिक नहीं बना रहे हो। Then next feature is security against debt. ये जो पर्पस होता है इसका सिर्फ ये होना चाहिए कि आपने दूसरे पर्सन से पैसा उठाया है, डेट उठाया है और उसके लिए आप सिक्योरिटी दे रहे हो। Otherwise for any bonafide reason gratuitously कि हाँ चल ले जा तू मेरे घर के कागज ले जा, ऐसे वो PLEDGE नहीं होती है। Then is return of goods on repayment. ये भी एक परफेक्ट फीचर है कि जैसे ही पर्टिकुलर पार्टी ने, जैसे हम अबव एग्जांपल लेते हैं, वाई ने जैसे ही अपना लोन चुकाया, रीपेमेंट करी, उसको तुरंत ही रिटर्न मिलना चाहिए अपनी प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स का। वन हैंड से वो रिपे करेगा और वन हैंड से उसको सामान मिलेगा वापस। सो आई होप स्टूडेंट्स आपको कॉन्ट्रैक्ट ऑफ PLEDGE के सारे एलिमेंट्स पता लगे हैं, डेफिनेशन आपको समझ में आई है, how it is different from bailment. In next session we will discuss the rights and duties of various parties जो कि PLEDGE में होती हैं। Till then, keep watching, keep sharing, and yes, don't forget to subscribe. Email address is given below. Those who want notes of judiciary exam, आप किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको नोट्स यहाँ पर आप अपना, अ, क्वेरी डालिए, डाउट्स डालिए, we are available and you can also send your queries on Telegram. Thank you.